जय हिंद दोस्तों, Bhagya psc यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे मध्य प्रदेश संविदा शिक्षक वर्ग तीन 9 मार्च 2022 second shift में मैथमेटिक्स के जो क्वेश्चन आए हैं उनके बारे में हम बात करेंगे। तो चैनल में भी नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे वीडियो अपलोड होते ही आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आपको पता चल सके किस प्रकार के क्वेश्चन आ रहे हैं और कहां से आ रहे हैं। तो वीडियो को शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है हमारा, 20 संख्याओं का औसत 30 है, 30 संख्याओं का औसत 50 है, तो सभी संख्याओं का औसत क्या होगा? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, चलिए हम इसे सॉल्व करेंगे। तो क्या बोल रहा है, 20 संख्याओं का औसत 30 है, तो 20 संख्याओं का औसत 30 है, यानी बीस तिया साठ, छः सौ। 30 संख्याओं का औसत 50 है, 30 संख्याओं का औसत 50 है, यानी पाँच तिया पंद्रह सौ हो गया। अब क्या बोल रहा है, सभी संख्याओं का औसत क्या होगा? तो हमें सभी संख्याएं जो टोटल संख्या दिया हुआ है इन संख्याओं का औसत निकालना है। तो इनको, इसको हम जोड़ेंगे जीरो जीरो छः पाँच ग्यारह और दो एक तीन, यानी कि इक्कीस सौ आ गया। हम अगर संख्याओं का गुणा करेंगे, संख्याओं का गुणा करेंगे इसमें औसत में, तो ये टोटल योग आएगा, और अगर टोटल योग में भाग देंगे संख्याओं का तो सभी संख्याएं पता चल जाएंगे। तो हम 50 का भाग देंगे 2100 में, तो हमें पता चल जाएगा टोटल संख्या क्या है। तो जीरो से जीरो कट जाएगा और 5 का भाग देंगे, पाँच चौको बीस, बचा कितना, एक बचा, पाँच दूना दस, यानी बयालीस। तो हमारा टोटल संख्या क्या है, सभी संख्याओं का औसत क्या है, 42 है। तो ऑप्शन नंबर 1 करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ए और बी की वर्तमान उम्र का अनुपात तीन अनुपात चार है। आज से छः वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात चार अनुपात पाँच हो जाएगा। दोनों वर दोनों की वर्तमान उम्र क्या है? दोनों की वर्तमान उम्र एक जांच कीजिए। चलिए हम इसे सॉल्व करेंगे। तो ए और बी का, ए और बी का वर्तमान उम्र कितना है, तीन अनुपात चार है। छः वर्ष बाद, छः वर्ष बाद उनकी कितना अनुपात हो जाता है, चार अनुपात पाँच हो जाता है। तो दोनों को वर्तमान उम्र ज्ञात करना है हमें। इनमें अंतर कितना है, एक एक का अंतर है, यानी एक बराबर एक बराबर अंतर एक ही है। तो एक बराबर अंतर कितना दिया है, छः वर्ष बाद दिया है, यानी एक बराबर छः। हमें एक ही रेशो में हमें पता करना रहता है, एक का वैल्यू पता करना रहता है। अगर एक का वैल्यू पता कर लेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो वर्तमान में पूछ रहा है तो हम इसमें वर्तमान का अनुपात कितना दिया हुआ है, तीन अनुपात चार दिया हुआ है। तो हम वर्तमान में गुणा करेंगे छः का, तो छः त्रिक अठारह, छः त्रिक अठारह और छः चौको चौबीस, यानी अठारह और चौबीस। तो ए अठारह वर्ष, बी चौबीस वर्ष। तो ऑप्शन नंबर 1 करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ए और बी की वर्तमान उम्र का अनुपात सात अनुपात नौ है, बारह वर्ष बाद उनकी उम्र का अनुपात ग्यारह अनुपात तेरह हो जाएगा। दोनों की वर्तमान उम्र ज्ञात कीजिए। तो चलिए हम इसे भी सॉल्व करेंगे। ए और बी का अनुपात कितना दिया हुआ है, सात अनुपात नौ दिया हुआ है और बारह वर्ष बाद उनकी उम्र का अनुपात कितना है, ग्यारह अनुपात तेरह। तो कितना, बारह वर्ष बाद, तो इनमें अंतर कितना है अनुपात में, अंतर चार का है, सात चार ग्यारह और नौ चार तेरह। तो कितना दिया हुआ है, चार है, अंतर चार है, कितने वर्ष बाद के लिए, बारह वर्ष बाद के लिए, इसे हम काट लेंगे, चार तिहाई बारह, यानी एक का वैल्यू कितना आ गया, एक बराबर तीन आ गया। तो हमें क्या पूछा है, वर्तमान का पूछा है, वर्तमान का उम्र ज्ञात करना है, तो इसमें गुणा करेंगे सात अनुपात नौ में, तो सात का गुणा करेंगे तीन में, सात त्रिक इक्कीस, यानी एक बराबर इक्कीस और बी का नौ त्रिक सत्ताईस, तो सत्ताईस हो जाएगा। तो ए का वर्तमान उम्र कितना है, इक्कीस है और सत्ताईस किसका है, बी का, तो ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, चवालीस हज़ार सौ वर्ग मीटर के वर्गाकार मैदान का परिमाप बताइए। चलिए हम इसे सॉल्व करेंगे। तो इसका क्षेत्रफल क्या होता है, क्षेत्रफल का सूत्र होता है ए स्क्वायर, तो ए स्क्वायर हमें दिया हुआ है चवालीस हज़ार सौ, चवालीस वर्गमूल क्या होगा, इसको हम सॉल्व करते हैं। तो ए बराबर दो सौ दस यानी चार सौ इकतालीस इक्कीस का वर्ग है और जीरो, तो ए बराबर दो सौ दस आ गया। तो ये जो हमारा वर्गाकार है, तो एक भुजा का मान कितना आ गया, दो सौ दस, तो चार भुजाओं का योग हमें निकालना है, परिमाप निकालना है, तो दो चौको आठ और दस दस चालीस, यानी आठ सौ चालीस, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पंद्रह वर्ष पहले बड़े व्यक्ति की आयु छोटे व्यक्ति की दुगनी थी, अब दोनों व्यक्तियों का आयु का अंतर दस वर्ष था, तो छोटे व्यक्ति का वर्तमान उम्र बताइए। चलिए हम इसे सॉल्व करेंगे। पंद्रह वर्ष पहले यानी पंद्रह वर्ष माइनस बड़े व्यक्ति की आयु को छोटे व्यक्ति का दुगनी थी, बड़े व्यक्ति कितना था, बड़ा व्यक्ति जो है वो दो रहा होगा, तो छोटा व्यक्ति उसका आधा है, तो एक, यानी हमारा अनुपात हो गया दो अनुपात एक, बड़ा और छोटा का अनुपात मिल गया। क्या पूछ रहा है, तब दोनों व्यक्तियों का आयु का अंतर कितना था, आयु का अंतर कितना था, दस वर्ष था, यानी एक बराबर इसका अंतर कितना है, एक है, तो एक बराबर दस मिल गया हमें, एक का वैल्यू निकालना है, तो एक का मतलब दस हो गया, तो हम इसे सॉल्व करेंगे।
दस का गुणा दो में करेंगे तो बीस आ जाएगा और दस का गुणा एक में करेंगे दस आ जाएगा। यानी बड़ा व्यक्ति आज कितने वर्ष का होगा, तो पंद्रह वर्ष पहले बीस का है और पंद्रह वर्ष पहले छोटा दस का है, तो पंद्रह पंद्रह इसमें दोनों में जोड़ देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो पंद्रह इसमें जोड़ेंगे तो पैंतीस हो जाएगा और इसमें पंद्रह जोड़ेंगे तो पच्चीस हो जाएगा। यानी बड़ा व्यक्ति आज पैंतीस का है, छोटा व्यक्ति आज पच्चीस का है। तो किसका पूछा है, छोटा व्यक्ति का पूछा है, तो छोटा पच्चीस का हो जाएगा। ऑप्शन नंबर दो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यदि दो वृत्तों के परिध यदि दो वृत्तों के परिधों का अनुपात उनतीस अनुपात तीस है तो उनके त्रिज्याओं का अनुपात क्या होगा। तो परिधि का सूत्र क्या होता है, टू पाई आर होता है। टू पाई आर यहाँ दो दिया हुआ है अनुपात में, तो वन लगाएंगे और अनुपात टू पाई are to, यानी उनतीस दिया हुआ है और तीस दिया हुआ है, अनुपात तीस। तो ये टू पाई आर से टू पाई आर कट जाएगा और इसका मान क्या हो जाएगा, त्रिज्या का अनुपात वही सेम रहेगा जो परिधि के अनुपात है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तो ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यदि गुणा के स्थान पर भाग और भाग के स्थान पर गुणा, तो छः और चार का स्थान बदल दे तो मान क्या होगा। तो चलिए हम इसे सॉल्व करेंगे। क्या बोल रहा है, संख्या दिया हुआ है बारह गुणे छः भागे चार बराबर ज्ञात करना है। क्या बोल रहा है, गुणा के स्थान पर भाग कर दिया जाए, गुणा के स्थान पर भाग कर दिया जाए और भाग के स्थान पर गुणा कर दिया जाए, भाग के स्थान पर गुणा कर दिया जाए और संख्या जो दिया हुआ है छः और चार को आपस में बदल लें तो यहाँ चार हो जाएगा, यहाँ छः हो जाएगा, तो मान क्या आएगा। तो चलिए हम इसे सॉल्व करेंगे। ये चार तीन बारह, तीन हो जाएगा और ये गुणा छः, छः त्रिक अठारह, छः त्रिक अठारह, तो ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन सी चिन्ह को बदलने पर चौंसठ आएगा। तो चलिए हम इसे सॉल्व करेंगे। जो भी संख्या दिया हुआ है इसे हम सॉल्व करेंगे। तो यहाँ से शुरू करते हैं, पहले ऑप्शन से शुरू करते हैं। चौबीस, यहाँ पास भाग है तो फर्स्ट लेंगे गुणा और सात भागें तीन प्लस आठ, तो इसे सॉल्व करेंगे तो चौबीस गुणा सात बटे तीन हो जाएगा, ये प्लस आठ है तो तीन कटेगा, आठ त्रिक चौबीस और आठ सते छप्पन गुणा हो जाएगा आठ सते छप्पन प्लस आठ, छप्पन प्लस आठ कितना हो जाएगा, चौंसठ हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक संख्या का एक तिहाई का बीस परसेंट साठ है तो संख्या का एक सौ पैंतालीस परसेंट क्या होगा। तो चलिए हम इसे सॉल्व करेंगे। एक संख्या का एक तिहाई बीस परसेंट को हम एक बटे पाँच लिख सकते हैं का साठ है, इन दोनों का तिहाई और बीस परसेंट का मान कितना है, साठ है। तो संख्या जो भी संख्या यहाँ हल करने पर आएगा उसका एक सौ पैंतालीस परसेंट हमें निकालना है। चलिए सॉल्व करेंगे, इसका गुणा करेंगे, पंद्रह तय तीन पच्चीस पंद्रह हो जाएगा, पंद्रह छक्का नब्बे, यानी संख्या क्या है, नौ सौ है, यानी संख्या नौ सौ है, गुणे एक सौ पैंतालीस निकालना है हमें, बटे सौ करेंगे, जीरो से डबल जीरो से डबल जीरो कट जाएगा और नौ को गुणा करेंगे एक सौ पैंतालीस में आंसर आ जाएगा, नौ पचे पैंतालीस की पाँच और बच गया चार, नौ चौको छत्तीस चार, छत्तीस चार चालीस के चार हाथ के यहाँ शून्य, नौ चौको छत्तीस और चार कितना हो जाएगा चालीस, चालीस के शून्य हाथ के यहाँ चार आ जाएगा और नौ का नौ नौ चार तेरह, यानी तेरह सौ पाँच आ रहा है। तो ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पहले त्रिभुज का आधार पंद्रह सेंटीमीटर तथा ऊंचाई बारह सेंटीमीटर, दूसरे त्रिभुज का क्षेत्रफल पहले त्रिभुज का क्षेत्रफल का दो गुना है, जिसकी आधार बीस सेंटीमीटर है, दूसरे त्रिभुज की ऊंचाई एक ज्ञात कीजिए। चलिए हम इसे सॉल्व करेंगे। त्रिभुज का क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, त्रिभुज एक बटे दो आधार गुणे ऊंचाई, आधार गुणे ऊंचाई। तो इसी में हम रखेंगे, हमारा आंसर आ जाएगा एक बटे दो। आधार कितना है पंद्रह दिया हुआ है और ऊंचाई कितना दिया हुआ है बारह, इसे हम काटेंगे छः दूना बारह और पंद्रह छक्का नब्बे, यानी क्या आ गया त्रिभुज कितना हमें मिल गया नब्बे। पहले त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना हो गया नब्बे। तो क्या बोला है, दूसरे त्रिभुज का क्षेत्रफल पहले त्रिभुज के क्षेत्रफल का दो गुना है, यानी इसका नब्बे आया है पहले का, उसका कितना हो जाएगा क्षेत्रफल नब्बे हो, एक सौ अस्सी हो जाएगा, नब्बे दूना एक सौ अस्सी हो जाएगा। और सूत्र वही लगाएंगे, एक बटे दो आधार गुणे ऊंचाई। क्या निकालना है हमें, ऊंचाई निकालना है और हमें क्या दिया हुआ है बीस मीटर आधार दिया हुआ है, ऊंचाई निकालना है हमें। तो चलिए इसे सॉल्व करेंगे। दो इक्का दो दस आ गया, इसको हम भाग करेंगे जीरो जीरो कट जाएगा तो अठारह बचेगा, तो ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा।